जय हिंद। बिहार के बांका जिले का लाल देश की रक्षा करते हुए सौरभ शर्मा तीस वर्ष के जवान जम्मू कश्मीर के बारामुल्ला में शहीद हो गए हैं। शहादत की सूचना घर पर आते ही पूरे घर परिवार पर मातम का माहौल बन चुका है। पूरे परिजनों को रो रो कर हालत बेहद ही बेहोशी बन चुका है। बताया जाता है कि यह जवान का 5 महीने पहले ही शादी हुआ था। महज अपने शादी के 5 महीने बाद ही यह जवान देश की रक्षा करते हुए अपने प्राण को आहुति दे दिए हैं। शहादत से इनकी वीरांगना पत्नी का रो रो कर हालत बेहद ही बेहोशी बन चुकी है। बताया जाता है कि यह जवान का 5 ही महीने पहले ही शादी हुआ था। हम चैन से सो पाए इसीलिए वह सो गया, कि हम चैन से सो पाए इसीलिए वह सो गया। वह भारतीय फौजी था जो आज शहीद हो गया। दुखद खबर सामने बिहार के बांका जिले से निकल कर आ रही है। बिहार के बांका जिले के शंभूगंज प्रखंड के पकरिया गांव का आर्मी जवान सौरभ शर्मा जम्मू कश्मीर के बारामुल्ला में रविवार को देश की रक्षा करते हुए शहीद हो गए हैं। मंगलवार तक आने आज ही के दिन उनके पार्थिव शरीर पैतृक गांव में सेना के विशेष वाहन से लाई जाएगी, जहां पर पूरे राजकीय सम्मान के साथ शहीद जवान सौरभ शर्मा का अंतिम संस्कार किया जाएगा। शहीद सौरभ शर्मा वर्ष 2017 में आर्मी ज्वाइन किया था। बताया जाता है कि यह जवान कड़ी मेहनत के साथ आर्मी में शामिल हुआ था, जिसका पहला पोस्टिंग कटिहार में लगा था। बताया जाता है कि बाद में स्थानांतरण कर कर शहीद जवान का पोस्टिंग जम्मू कश्मीर के बारामुल्ला में तैनाती किया था, गया था, जहां पर यह जवान देश की रक्षा करते हुए रविवार को शहीद हो गए हैं। शहादत से इनकी वीरांगना पत्नी का रो रोकर हालत बेहद ही बेहोशी बन चुकी है। शहीद सौरभ शर्मा मात्र 30 वर्ष के उम्र में अपना प्राण को आहुति दे दिए हैं। पकरिया गांव में भी मातमी सन्नाटा पसर चुका है। सच्चिदानंद के 7 संतानों में सबसे छोटा पुत्र सौरभ शर्मा था, जो कि देश की रक्षा करते हुए यह जवान अपने प्राण को आहुति दे दिए हैं। 5 माह पहले ही सौरभ शर्मा की शादी मुंगेर जिले के इटहरी गांव के स्वीटी कुमारी के साथ हुई थी। परिजनों ने बताया कि वर्ष 2017 में सौरभ की नौकरी में थल सेना में बतौर जवान के रूप में तैनाती किया था, जिसका पहला पोस्टिंग बिहार के कटिहारी में लगा हुआ था, जिसके बाद स्थानांतरण कर कर शहीद जवान का पोस्टिंग जम्मू कश्मीर के बारामुल्ला में आरआर कैंप में लगाया गया था, जो कि पिछले कई माह से यह जवान तैनात था। जो कि यह जवान अपने देश की रक्षा करते हुए महज 30 वर्ष के उम्र में अपने प्राण को आहुति दे दिए हैं। शहादत से इनके 5 महीने की वीरांगना पत्नी का रो रोकर हालत बेहद ही बेहोशी बन चुकी है। बताया जाता है कि यह जवान बीते कई वर्षों से लगातार मां भारती की सेवा देते आ रहे थे, लेकिन दुख की बात यह है कि यह जवान देश की रक्षा करते अपने प्राण को आहुति दे दिए हैं। आज शहीद जवान के पैतृक गांव में सेना के विशेष वाहन से पार्थिव शरीर इनके पैतृक निवास स्थान पर पहुंचाई जाएगी, जहां पर अंतिम दर्शन करने के बाद शहीद जवान के पैतृक गांव में ही अंतिम संस्कार किया जाएगा। बताया जाता है कि शहीद जवान का आज उनके पैतृक गांव में पूरे राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा। शहीद जवान सौरभ शर्मा मां भारती की रक्षा करते हुए जम्मू कश्मीर के बारामुल्ला में आरआर कैंप में शहीद हो गए हैं। आज शहीद जवान के पूरे राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया जाएगा।
वाकई में दोस्तों, जब कोई फौजी देश के लिए शहीद होते हैं तो दिल नहीं आत्मा भी तड़प तड़प कर होती है। अगर शहीद जवान सौरभ शर्मा के लिए आप लोग को जरा सा भी रिस्पेक्ट हुआ तो कमेंट में जय हिंद जरूर लिखना। मैं भगवान से विनती प्रार्थना करता हूं शहीद जवान सौरभ शर्मा का आत्मा को शांति दे और इस दुख के घड़े में उनके परिजनों को दुख सहने की सहन शक्ति दे। अगर चैनल पर नए जुड़े हो तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी प्रेस कर ले ताकि शहीद जवान से वीडियो आप सभी तक जल्दी पहुंच सके और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि शहीद जवान के अंतिम यात्रा में हजारों दस हजारों जन सैलाब उमड़े और सभी नम आंखों से विनम्रपूर्ण भावपूर्ण श्रद्धांजलि दे। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। अब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।